सब्सक्राइब कर लीजिए अपने चैनल Tech Gyan Pitara को और बेल आइकॉन को भी दबा लीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे प्रॉपर तरीके से पहुंचता रहे।
दोस्तों इस वीडियो में मैं cp plus के E twenty one C P plus E twenty one दो मेगापिक्सल फुल एच डी कैमरे के बारे में बताऊंगा। ये मोबाइल पे कैसे कनेक्टिविटी इसका करेंगे, कंप्लीट इसका अनबॉक्सिंग करेंगे इस वीडियो में। Home on your phone security camera C P plus wifi camera है दोस्तों। इसके लिए कौन सा एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना है वो भी मैं बताऊंगा प्ले स्टोर से। और इसका जो मॉडल नंबर है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। Model number C P E twenty one है, दो megapixel P T camera, P T यानी पेन टिल्ट कैमरा जो ऊपर नीचे पीछे होता है, ठीक है, चारों तरफ घूमता है दोस्तों, उसे हम पीटी कैमरा कहते हैं। पीटीजेड कैमरा जो मोबाइल के थ्रू, मोबाइल से जब हम मोबाइल से ही हम आगे पीछे और ऊपर नीचे और जूम करके इस पर देख सकते हैं, इसीलिए ये पीटी कैमरा है। और वाईफाई कैमरा है दोस्तों, आप आपके किसी भी वाईफाई के से कनेक्ट
दोस्तों कहीं वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो थोड़ा सा रुकिए और नीचे आपके लेफ्ट साइड में देखिए लाइक का बटन है, थोड़ा सा लाइक करिए वीडियो को और आगे बढ़ते हैं। दोस्तों लाइक कर लिया आपने, चलिए आगे बढ़ते हैं।
कनेक्ट हो जाएगा। और पंद्रह मीटर I R है, इसका मतलब ये रात में नाइट विजन इसका पंद्रह मीटर तक क्लियर व्यू आपको मिलने वाला है। ये कुछ निकला, ये देखिए दोस्तों, ये है आपका कैमरा। इसके साथ कुछ मैनुअल मिल जाता है कि मैनुअल बहुत इम्पोर्टेंट है दोस्तों। देखिए ये ऊपर नीचे और चारों तरफ घूमता है। देखिए दोस्तों ये है आपका मेमोरी कार्ड, यहाँ पे आप मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं, है ना, एक सौ अट्ठाईस जी बी तक आपका मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। देखिए यहाँ मेमोरी कार्ड लगाने का दिया हुआ है, ठीक है। इसके पीछे फिर से मॉडल नंबर लिखा हुआ है और इस पे जो है रीसेट का बटन वो मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों यहाँ पे ये रीसेट का बटन दिया हुआ है, ये लैन का पोर्ट दिया हुआ है पीछे में, है ना, और ये है फाइव वोल्ट का पावर इन, ठीक है। ये है रीसेट का बटन, कहीं आपको रीसेट करना रहेगा तो ये वाला बटन दबा के रखेंगे कुछ समय तक तो आपका ये जो कैमरा है वो रीसेट हो जाएगा। हम कैमरे को थोड़ी देर के लिए साइड में रखते हैं और देखते हैं कि इसके डब्बे के साथ हमें क्या मिलता है। इसके डब्बे के साथ जो एसेसरीज मिलता है हमें वो एक वॉल माउंट मिल जाता है, है ना। ये वॉल में इस टाइप से कनेक्ट हो जाएगा। बढ़िया सा वॉल माउंट है, अच्छी क्वालिटी का है।
ठीक है। Then उसके बाद ये घूमने लगता है, ठीक है। ये आपको चार्जिंग वायर मिल जाता है, है ना। ये कुछ एक से डेढ़ मीटर का है दोस्तों, बहुत लंबा है ये वायर, है ना, बहुत लंबा है, चार पाँच मीटर का वायर है ये। पावर का केबल जो चार पाँच मीटर का वायर है, और ये एडॉप्टर, पावर एडॉप्टर मिल, ये देखिए ये वाला पॉइंट यहाँ पे चले जाता है। Then इस टाइप से ये स्टार्ट हो जाता है। दोस्तों फटाफट मैं बताता हूँ कि मोबाइल पे कैसे कनेक्ट करें इसे। देखिए दोस्तों, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाना है और इजी कैम प्लस, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है इजी कैम प्लस, ठीक है दोस्तों। ये ध्यान रखना है, इजी कैम के नाम से बहुत सारे एप्लीकेशन है cp plus के, बट हमें इस कैमरे के लिए ये करना है इजी कैम प्लस। Then इसको करना है इंस्टॉल, और नॉर्मल सा इजी कैम भी आता है, ठीक है, उस पर ये कैमरा नहीं चलेगा, तो इजी कैम प्लस के नाम पे ही इसका मॉडल नंबर इस पर कनेक्ट रहेगा।
दोस्तों कहीं वीडियो को आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक तो बनता है बॉस, लाइक कर लीजिए, नीचे में लाइक का बटन है, लाइक करिए और आगे बढ़िए।
देखिए दोस्तों ये इंस्टॉल हो चुका है, है ना। अब ये मोबाइल पे इंस्टॉल हो रहा है। ये देखिए ओपन के लिए बोल रहा है, ये ओपन करते हैं हम, इजी कैम हो गया। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम कहीं किसी कैमरे को मंगाते हैं तो सबसे पहले हमें साइन अप करना पड़ता है और सेकेंड टाइम साइन इन करना पड़ता है। कहीं फर्स्ट टाइम मैं इसे कनेक्ट कर रहा हूँ तो साइन अप करूँगा, और दूसरे मोबाइल में कहीं इसी कैमरे को दूसरे मोबाइल में कनेक्ट करना है तो साइन इन करूँगा और उसी साइन इन डिटेल के साथ मैं आगे बढ़ूँगा जो मैं अभी साइन अप करूँगा। ये देखिए दोस्तों, साइन अप करते हैं, एग्री करते हैं, ईमेल आईडी डालते हैं। देखिए यहाँ पे ईमेल आईडी भी डाल सकते हैं या फ़ोन भी डाल सकते हैं, ठीक है। तो मैं अभी आपको ईमेल आईडी से तो नहीं, मोबाइल फ़ोन से करके दिखाता हूँ, है ना, मोबाइल नंबर से। तो ये मेरा मोबाइल नंबर जो है टेक्निकल टीम का, Tech Gyan Pitara का जो टेक्निकल टीम का मोबाइल नंबर है nine zero nine eight six two four eight five one. दोस्तों ये टेक्निकल टीम का नंबर है, आप इसे सेव करके रख लो मोबाइल पे, कहीं भी कोई प्रॉब्लम होगा तो व्हाट्सअप कर सकते हो आप। देखिए ये वेरिफिकेशन कोड भेजेगा, इस नंबर पे वेरिफिकेशन कोड भी आ जाएगा आपका। ये देखिए वेरिफिकेशन कोड आ गया fifteen seventeen forty one, fifteen seventeen forty one. Set password बोल रहा है दोस्तों, मैं पासवर्ड डालता हूँ one two three four five six seven eight nine.
including letter and digit, then C P कर देता हूँ लास्ट में, ठीक है। देखिए then मैं करता हूँ डन। देखिए दोस्तों ये हो गया है, सेव कर लेते हैं, ठीक है, ये आपका हो गया है। अब नेक्स्ट टाइम कभी किसी दूसरे मोबाइल में जब करना है आपको, तो दोस्तों आपको करना है साइन इन, याद रखना है ना। अब मैं करता हूँ सबसे पहले यहाँ पे प्लस करता हूँ। देखिए मैं बहुत सारे कैमरे का मॉडल नंबर है इसमें, है ना, बट हमारा जो ये जो कैमरा है उसका मॉडल नंबर है ई ट्वेंटी वन। देखिए दोस्तों यहाँ पे ई ट्वेंटी वन आ गया है। ई ट्वेंटी वन को मैं क्लिक करता हूँ, ऐड ऐड कैमरे का ऑप्शन आया, नेक्स्ट करता हूँ, अलाउ ऑल टाइम करता हूँ। देखिए दोस्तों ये हमारा वाईफाई, जिस वाईफाई से आपको कनेक्ट करना है, जियो के जिस वाईफाई से कनेक्ट करना है ना, जियो से करना है ऑनलाइन, है ना, जियो जियो वाईफाई से ऑनलाइन करना है। ये देखिए दोस्तों ये है जियो वाईफाई, है ना। कहीं जियो वाईफाई से आपको ऑनलाइन करना है तो उसी का एस एस I D को आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। जैसे मान के चलो मेरा जैन जो है वो जियो का वाईफाई का नाम है, तो मैं क्लिक करता हूँ ये जैन, और इसका जो पासवर्ड है वो पासवर्ड डाल दिया हूँ और इसे करता हूँ कनेक्ट। देखिए ये हो गया कनेक्ट। अब बोल रहा है स्कैन विद the camera, इसके इस कैमरे को अब आपको करना है स्टार्ट। ये देखिए इस कैमरे को यहाँ पे पावर दे के आपको करना,
Now, please wait. Waiting for Wi-Fi connection.
देखिए ठीक है दोस्तों, वेटिंग फॉर वाईफाई कनेक्शन आया है। तो देखिए मैं यहाँ पे चले जाता हूँ। अब जैसे ही मैं इसको स्कैन करूँगा, देखिए इसको कंटिन्यू कर, करते हैं। देखना इस बार कोड को इस कैमरे में स्कैन कराना है,
Waiting for Wi-Fi connection. Wi-Fi connecting, please wait.
ठीक है, वाईफाई कनेक्टिंग प्लीज़ वेट, ये स्कैन कर लिया है।
Wi-Fi connecting, please wait.
ये देखिए ये वाईफाई कनेक्ट कर रहे हैं। ये कुछ समय लगेगा आपको फर्स्ट टाइम, है ना, ये सब प्रोसेस आपको फर्स्ट टाइम करना है। और दूसरे किसी मोबाइल पे कैसे कनेक्ट करना है वो भी मैं बताऊंगा।
Wi-Fi connection success.
ये हो गया done.
Device added successfully.
देखिए दोस्तों ये हो गया ऑनलाइन, दिखा रहा है यहाँ पे ऑनलाइन, और ये कैमरा ऐसा ऑन ऑन हो जाता है। कहीं आपको अब इस कैमरे को किसी दूसरे मोबाइल में कनेक्ट करना है तो सेम मोबाइल नंबर जो मैं बताया था आपको, है ना, रजिस्टर करते समय जो मोबाइल नंबर डाला था वो और जो पासवर्ड डाला था, उस उस डिटेल के थ्रू हम दूसरे मोबाइल में साइन इन करेंगे। याद रखना, साइन इन करेंगे तो आपको डायरेक्ट इस टाइप का इन्वायरमेंट आपको मिल जाएगा दूसरे मोबाइल में। दूसरे मोबाइल में आपको ना ऐड करने की ज़रूरत ना कुछ, अपने आप ये चीज़ आपको वहाँ पर दिखेगा और आप कैमरा वहाँ से चालू कर सकते हैं। देखिए मैं आपको कैमरा दिखाता हूँ यहाँ पे। ये फर्स्ट टाइम कुछ समय लेता है ये सेटअप करने के लिए। देखिए सेटअप हो चुका है, अभी ऑनलाइन हो चुका है, ठीक है। अपग्रेड करने बोल रहा है, मैं नहीं करता हूँ। ये देखिए दोस्तों ये कैमरा हो गया स्टार्ट। मैं इसको इस टाइप से मैं दिखाता हूँ आपको फुल स्क्रीन पे। ये देखिए हम यहाँ पे देखिए मोबाइल से ही इसे आप घुमा सकते हो।
है ना। अब मुझे नीचे करना है तो मैं नीचे भी कर सकता हूँ, ऊपर करना है तो मैं ऊपर भी कर सकता हूँ। ये देखिए ऊपर किया, then ये नीचे किया, मोबाइल से ही कर रहा हूँ। ये फुल्ली रोबोटिक कैमरा है दोस्तों, थ्री सिक्सटी डिग्री घूमता है, देखिए अपने आप घूम रहा है ये, है ना। Then मैं आगे करता हूँ इसे, अब देखिए आगे पीछे। Then इसमें क्या क्या ऑप्शन आता है ये भी देख लेते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं हम, है ना, स्क्रीनशॉट देखिए स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। टू वे कम्युनिकेशन है दोस्तों इसमें। हेलो, देखिए स्पीकर जैसे ऑन करेंगे, हेलो हेलो हेलो, देखिए दोस्तों यहाँ का आवाज़ यहाँ पे आ रहा है और यहाँ से बोलेंगे इसमें सुनाई भी देगा, है ना। हमिंग कर रहा है आमने सामने करके, जब बाहर रहेंगे तो क्लियर आवाज़ आएंगे आएगा इसमें, ठीक है। Then playback देखना है तो यहाँ से प्लेबैक देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे अभी जैसे प्लेबैक में क्लिक करेंगे नो एस डी कार्ड, क्योंकि मैं एस डी कार्ड लगाया नहीं हूँ इसमें, नहीं तो एस डी कार्ड जब रहेगा तो प्लेबैक में जैसे क्लिक करेंगे तो प्लेबैक भी आपका स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो बहुत सारे ऐसा ऑप्शन है इसमें। तो आपको ये वीडियो कैसे अच्छा, ये कैमरा कैसा लगा है दोस्तों मुझे बताना लाइक करके, है ना। कहीं आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आने वाले समय में और भी अच्छे कंटेंट मैं इस वीडियो चैनल पे अपलोड करने वाला हूँ।
दोस्तों इस कैमरे के बारे में आपको सबसे अच्छा चीज़ क्या लगा है मुझे कमेंट के जरिए बताइए, ताकि लोगों को भी पता चले और मुझे भी पता चले कि क्या आपको इस कैमरे में अच्छा लगा है।